अभी बहुत सारे योजना है हमारी आनी है जिसके माद्यम से आप लोग बहुत और भी आगे बेहतर काम पढ़ाई कर सकेंगे अभी मुखमंत्री सार्थी योजना आदा है अभी कल पर सोई हम लोगों ने सरकार में कानून बनाया है गुरू जी क्रेडिट कार्ड के माद्यम से हमारे बच्चों को पंदरा लाख रुपे तक का जब मिनीमम रिंड पर ब्याट पर हम लोग उसको उनको रिंड देंगे और दूसरे दिन से वापस करना ऐसा नहीं है उसके लिए पढ़ाई के लिए उसके लिए हम लोग उसको लोन देंगे 5 साल पुरा पढ़ाई कर लेगा 5 साल तक उसको वापस नहीं करना है छट्ठा साल वो अपना रोजगार ढूंडेगा सात्वा साल के बाद सरकार को धीरे धीरे पैसा वापस करेगा आप जाके बैंक में दिखाईए कितना पैसा आपको लोन देता है जारकन का बच्चा का यहां का आदिवासी दलीद पिछडा गरीब को बैंक लोन देता है कभी नहीं देता है तो हमने यहां यह संकल्प लिया है कि अब यहां हमारे आने वाली पीड़ी सिक्षीत और मजबूत होगी इसके लिए मॉडल स्कूल, उत्रिष्ट विद्धाले, बेहतरीन कॉलेज, नए मेडिकल कॉलेज, इंगिनिरिंग कॉलेज, अस्तापित करने की कार्योजिना बनाई है अभी तो आपके यही नवाट इसी जहां हम लोग यह कारिकरम कर रहे हैं इसी के बगल में आप लोगों का आज एक डिगरी कॉलेज के सिलेनाज भी होना है, जो लगवाट 25 करोड से अधिक का बनेगा, जो हमारे आधर निये जगरनात मातो जी का सबना था, हम आज उसका नियू रखने यहां आए हैं और बुकारोज जिला सुरू से ही सिख्षा के चेतर में अगरीनी जिला रहा है, आज धीरे धीरे उन सब में परिवर्तन भी कर रहे हैं, अभी आपके गोमिया में भी एक डिगरी कॉलेज बन कर तयार हो चुका है, आप उसमें पढ़ाई, लिखाई करना है, आज उस गोमिया का डिगरी कॉलेज का भी आज यहीं से उधगाटन हो रहा है, एक डिगरी कॉलेज उधगाटन हो रहा है, दूसरा डिगरी कॉलेज का से लिए नाथ हो रहा है, तो कई ऐसी चीज़ें नावाडी में कई सारी योजना आज यहां से सिलेन्यास उद्गाटन हो रहे है आपको मन से बताया हो गया है सान बगल में कई सिलापट भी आपको दिखाया गया है बहुत जल्द वो सब सिलापट अपने अपने जगवों पर अपना काम जहां सुरू होना है वहां लग जाएगा और जहां उद्गाटन होना है वहां लग जाएगा महिला कॉलेज हो बच्चों का पहली क्लास से लेकर के डिगरीज तक का व्यवस्ता हम लोग कर रहे हैं तो कई चीजे हैं आज यहां पर लगबग दस हजार लोग यहां उपस्तित हैं जिनको आज सरकार के द्वारा बिभिन योजनाओं से जोड़ा जाएगा कुछ महिला दीदी लोग यहां आकर के अपनी बातों को रखा कुछ नौजवान भी यहां आकर अपनी बातों को रखा सुनकर मुझे बहुत कुशी भी कम से कम आप लोग सरकार जो योजना बनाती है वो आप के लिए योजना बनाई है आप हाथ दिजिए सरकार आपको दोनों हाथ से पगड़कर अपने पैरों पर खड़ा होने का रास्ता दिखाएगे आप आगे बढ़िये तो सही आप एक कदम बढ़ियेगा तो चार कदम सरकार आपके साथ आगे बढ़ेगे इस सोच के साथ सरकार चल रही है आज दस हजार महिलाओं के बीच में लगबग 56 करोड रुपया का परिसंपत्ति बटना है, किसी को स्कॉर्पियो बटना है, किसी को टिम्पू बटना है, किसी को ट्रेक्टर बटना है, सेल्फ हेल्फ ग्रूप को, हमारे महिलादिदियों को रासी मिलने हैं, कई ऐसे चीज़ें, आज सरकार गाओं के लिए, सहर के लिए, छोटे-छोटे कस्वे के लिए, कई योजनाएं चला रही है, मुखमंत्री, रोजगार, योजना, के माध्यम संसोर, रोजगार आप खड़ा कर सकते हैं, पचास हजार से लेकर के पच्चीस लाख रुपया तक का आपको सरकार लोन दे रही है, आप अपना कारी योजना बनाएए, उस हिसाब से सरकार आपको लोन देती है, आज इस बच्चे ने स्कौर्पियो लिया है, आज बजार में बारा लाख, तेरा लाख रुपया दा में इसकौर्पियोगा, पता नहीं इससे भी अदिकी होगा, आज उस बच्चे को मात रही है, एक लाख रुपय लगाऊगा, आज उसका, अगर वो ड्राइवर के मालिग बन करे उसको चलाएगा और कभाएगा परिवार का पेट पाले हैं तो किसी के पास जो करके हो आप मालिक बन करके काम करें सरकार की ये सोच आप रासन दुकान खोलना चाहते है रासन दुकान के लिए सरकार मदद करती है आप नाई का दुकान चलाना चाहते है महिला ब्यूटी पार्लर चलाना चाहती है उसके लिए भी सरकार आर्थिक साहिता दे रही है जूता, चपल, कपड़े का दुकान, होटल, रेस्टुडेंट और आज किल गाउधियात में टेंट हाउस का काम बड़ी जोरों से चलता है टेंट हाउस का काम करना चाहते हैं उसके लिए सरकार राश्री दे रही है आपको जो काम करना महिला हो पुरूस हो हमने अभी कुछ दिन पहले सिद्धू कानू सहीद दिवस था होल दिवस के दिन मैं सहाइब गंग गिया और उनके सहादत और जहनती पर हर बार हम लोग वाँ पस्तित होते हैं और बड़ी खुशी की बात है इन दोनों कारिक्रमों के माध्यम से लगबग वहाँ पर बीस अधिक ट्रेक्टर बटे गए और उस बीस ट्रेक्टरों में से कम से कम आच से दस ट्रेक्टर महिलाओं ने ले ले लिए हमने जब जानने की कोशिस की की महिलाओ कैसे ले रही है भाई इसको चलाएगा कौन तो उन महिला दीदियों ने कहा कि हमको भी आता है चलाने के लिए फिर भी हम नहीं माने नहीं हम बोल लगता है कुछ घड़बड है कारिकरम समात होने के बाद हमने उन सभी महिलाओं को बुला कि आप लोग ट्रेक्टर चला के दिखाईए और फर्राटेजार इन लोगों ने ट्रेक्टर चला के दिखाया और तब मैंने समझा कि ये परिवर्तन का दौर बड़ी तेजी से गुजर रहा है अब इस काम को और तेजी लाए जाए आज के दिन में समय का भाव कह कि जो की अविस्सक्ता को ध्यान में रखकर महिलाओं स्वरुजगार के लिए भी निकल रही है खेती बाड़ी का भी काम मजबूती से कर रही है मुखमंत्री पसुधन योजना हम अभी चालू कर रहे हैं गाओ दिहात में गाए बकरी मुर्गी सुवर बेड़ बतक जो पाल रहा हैं आपको वो आप पालिए और गाओ की जो पहचान है उसको जीवित की दिये आपको हम बताएं सुनकर आश्चर होगा कि आज के दिन में हमारे राज में जो बच्चे पैदा हो रहे हैं वो बच्चे कई बिमारियों से ग्रसित बच्चे पैदा हो रहे हैं चालिस परतिसत बच्चे हमारे कुपोसित बच्चे पैदा हो रहे हैं क्यों? आज के दिन में भी कई जगह हम देखते हैं कल पर सो कोई बुड़ा बुजुरू मर गया जिसका उमर सौ साल से उपर हो जाता है एक सो दो, तीन, चार, पाच साल तक के लोगों को हमने इस दुनिया से जाते हुए देखा है लेकिन आज हमारे बच्चे इतना कमजोर कियों पैदा हो रहे हैं वो इसलिए कमजोर पैदा हो रहे हैं कि हम लोगों ने अपने पुरुआ जो की परमपरा विवस्था को खत्म कर दी अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले